हेलो बच्चों, आज मैं आप सबके लिए एक नई कहानी लेकर आई हूँ। इस कहानी को मैं English में पढ़कर उसका अर्थ हिंदी में बताऊंगी और साथ ही साथ छोटे-छोटे वर्ड्स मीनिंग भी बताऊंगी और किस तरह से English पढ़ा जाता है वो भी मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगी। आज की कहानी है The Fox Without Tail, बिना पूँछ वाली लोमड़ी। चलो शुरू करते हैं। A fox was stealthily crossing a field. Stealthily means चुपचाप, क्रॉसिंग मीन्स पार करना, ए फील्ड मतलब एक खेत। एक लोमड़ी चुपचाप एक खेत पार कर रही थी। बट एल्स, एल्स मीन्स अफसोस, लेकिन अफसोस, he got trapped. Trapped means फंस गई, वह फंस गई। He tried hard to come out of the trap. Trap means जाल, कम आउट मीन्स बाहर आने, ट्राइड हार्ड मीन्स बहुत कोशिश की। उसने जाल से बाहर आने की बहुत कोशिश की। At last he made it, आखिरकार उसने इसे बना लिया। But his tail got cut off. Tail means पूंछ, कट ऑफ मीन्स कट गई, लेकिन उसकी पूंछ कट गई। He was ashamed of his loss. Loss means हार, शेम्ड मीन्स शर्मिंदा। वह अपनी हार से शर्मिंदा थी। बैक इन the jungle, जंगल में आई। A few of his friend friends saw him, उसके कुछ दोस्तों ने उसे देखा। विदाउट his tell, बिना पूँछ के। एंड आस्क्ड, और कहा, what happened, क्या हुआ। The fox did not want to accept his ill fate. Ill fate means दुर्भाग्य, वांट मीन्स चाहना, एक्सेप्ट मीन्स स्वीकार। लोमड़ी अपना दुर्भाग्य स्वीकार नहीं करना चाहती थी। He said, उसने कहा, the tail is just an extra weight. Extra weight means अतिरिक्त वजन। पूंछ अतिरिक्त वजन के कुछ नहीं। I cut it off, मैंने काट दिया। But his clever friend could guess the reality. Reality means सच्चाई, गेस मीन्स अंदाजा, क्लेवर मीन्स चतुर। लेकिन उसके चतुर दोस्तों को सच्चाई का अंदाजा लग गया। एंड they asked, और उन्होंने पूछा, if that is the case, यदि यह बात है, वाई आर you sad, तुम उदास क्यों हो। The fox did not know what to say now.
लाेमडी को कुछ समझ नहीं आया, वह क्या कहे। He went away without giving an answer. Went means चली गई, without giving an answer means बिना कोई जवाब दिए। वह वहाँ से बिना कोई जवाब दिए चली गई। Moral of the story, empty words can not become facts. खाली वाक्य तथ्य नहीं बन सकते। इस यही इससे हमें यह सीख मिलती है बच्चों कि अगर हम झूठ बोल देते हैं तो फिर हमारे पास बोलने के लिए कुछ नहीं होता।